हेलो फ्रेंड, आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल Rashid ki business idea और मैं पहुंच गया हूं babhana Pashu Mandi, जो कि जहानाबाद डिस्ट्रिक्ट में ये मंडी आता है। जहानाबाद रेलवे स्टेशन से इस मंडी की दूरी 5 किलोमीटर है। तो साप्ताहिक मंडी है, प्रत्येक बुधवार को ये मंडी लगता है। तो इस मंडी में आकर बहुत आसानी से आप गाय भैंस खरीद सकते हैं। तो पूरी डिटेल में बात करेंगे कि आज की मंडी में कितने लीटर वाली गाय क्या प्राइस में उपलब्ध हो रही है। तो वीडियो को अंत तक देखें और अगर चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें, साथ में बेल आइकन की घंटी को भी ज़रूर दबा लें ताकि आने वाले हर नए वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। और वीडियो को लाइक बहुत कम कर रहे हैं तो लाइक ज़रूर किया करें, आपके लाइक से मेरा आत्मविश्वास बढ़ता है। तो चलिए सबसे पहले इस गाय का डिटेल देना चाहेंगे आप लोगों को, जो कि डेयरी फार्म के लिए बहुत ही अच्छी गाय है। और ये गाय जो कि लेंथ वगैरह में भी काफ़ी अच्छी है, अडर की बनावट भी काफ़ी शानदार है। तो दांत की अगर बात की जाए तो 6 दांत पे ये गाय है, अपने दूसरे ब्यात पे ये गाय बताई गई है। इनके ऑनर द्वारा जो डिटेल दिया गया है वो दूसरे ब्यात की बताई जा रही है गाय, दांत में 6 है। मिल्किंग कैपेसिटी की अगर बात की जाए तो इसके नीचे दोनों समय का जो मिल्किंग कैपेसिटी बताया गया है वो 22 लीटर यानी 22 लीटर मिल्किंग कैपेसिटी। अडर की बनावट देख सकते हैं आप। और डिमांड की अगर बात की जाए तो इस गाय का 60,000 प्राइस रखा गया है, 60,000 रुपया। बच्चा मेल है। मेरे हिसाब से ये दोनों टाइम में 16 से 17 लीटर तक दूध निकाल सकती है। और बच्चा जो कि बाछा देख पा रहे हैं मेल है, थोड़ा सा बच्चा बीमार टाइप का लग रहा है। तो चलिए आगे, यहाँ पर दो गाय है और दोनों ही गाय काफ़ी अच्छी है। एक प्रेग्नेंट है और एक मिल्किंग में है, जो कि 5 से 6 दिन बच्चा देकर हो रहा है, जैसा कि इनके ऑनर का कहना है। तो पूरी डिटेल में बात करेंगे। सबसे पहले ये जो BIV गाय है, ताज़ा BIV, इसके बारे में बात करते हैं। और गाय ये भी काफ़ी शानदार, जो कि आप देख भी पा रहे हैं स्क्रीन पे, काफ़ी अच्छी गाय है, खूबसूरत भी है, मिल्किंग भी काफ़ी अच्छी है इसके नीचे। तो दांत की बात की जाए तो ये भी गाय अपने 6 दांत पे ही बताई गई है और दूसरे ब्यात की ही ये गाय है। और मिल्किंग कैपेसिटी 20 लीटर इसके नीचे भी बताया जा रहा है। अडर की बनावट एक बार और देख सकते हैं आप लोग, और इस एंगल से भी दिखाना चाहेंगे। गाय के नीचे कस्टमर लगे हुए हैं, बातचीत चल रहा है, बहुत ही क्लोज मामला हुआ हुआ है, मात्र 1500-1000 रुपये का फ़र्क है। तो देखते हैं बिकती है या नहीं, काफ़ी टाइम से यहाँ पर बातचीत चल रहा है। 6 दांत पे 20 लीटर मिल्किंग कैपेसिटी, 62,000 रुपये डिमांड रखा गया है इस गाय का। बच्चा इसके नीचे मेल है।
तो इसके पास में एक और गाय है जो कि एक ही ऑनर की दोनों है, तो इस गाय का भी डिटेल आप लोगों को देता चलूँ। ये गाय गाभिन है और ये भी गाय अपने दूसरे ब्यात पे बताई जा रही है, यानी दूसरी बार बच्चे को जन्म देगी। मात्र इसके पास जो समय बचा हुआ है बच्चा देने का वो 4 से 5 दिन का और समय बच गया है इसके पास। 6 दांत पे है और ब्याने के बाद मिल्किंग कैपेसिटी 18 लीटर बताया जा रहा है, जो कि आप अडर वगैरह की बनावट देख सकते हैं। तो 18 लीटर थोड़ा सा संभव नहीं है कहना, क्योंकि गाभिन गाय भी है और अभी और अडर बना सकती है, तो हो भी सकता है 18 लीटर कर दे, लेकिन मुझे नहीं लगता कि 18 लीटर करेगी। आप लोग भी कमेंट करके ज़रूर बताएं। डिमांड 55,000 रुपया रखा गया है, कम ज़्यादा कर दिया जाएगा। 6 दांत पे है, बच्चा देने में 5 दिन का और समय बताया जा रहा है। तो गाय वो सेल हो गई है और यहाँ पर देख सकते हैं जो कि बच्चा यहाँ पर लगा दिया गया है। और इसका डिटेल दे दूँ कितने में बिकी है, जो कि मैं कह रहा था काफ़ी क्लोज मामला है। तो ये गाय फाइनली 54,000 रुपये में सेल हो गई है, 62,000 रुपया डिमांड रखा गया था। तो चलिए आगे इस गाय के बारे में बात करते हैं। तो ये गाय भी काफ़ी अच्छी है और दांत में मिल चुकी है। थोड़ा सा ये इसके अंदर वीक पॉइंट है, दांत में मिली हुई है, लेकिन ब्यात दूसरी ही बताई जा रही है इस गाय की, जो कि दूसरी बार बच्चे को जन्म दी और बच्चा भी एक्सपायर कर गया है इसका। तो थोड़ा सा दुख की बात है, चाहे वो किसान भाई हो, डेयरी फार्मर भाई हो, गाय का अगर बच्चा एक्सपायर करता है तो काफ़ी दुख होता है, इसलिए कि उसमें गाय भी काफ़ी समस्या में आ जाती है, बहुत सारी गाय मिल्किंग भी कम कर देती है, तो ये सब परेशानी है। तो खैर अडर की बनावट देख सकते हैं इस गाय की, काफ़ी बढ़िया अडर बनाकर रखी है, दांत में मिली हुई है और मिल्किंग कैपेसिटी इसके नीचे दोनों समय का 16 लीटर बताया गया है। इस एंगल से देख सकते हैं आप गाय को, 16 लीटर मिल्किंग कैपेसिटी और 51,000 इसका प्राइस रखा गया है, 51,000। बच्चा मेल था बाछा, जो कि एक्सपायर कर गया है, तो कम ज़्यादा करके गाय मिल जाएगी आपको। चलिए इसके बारे में बात करते हैं, जो कि ये भी अडर वगैरह काफ़ी बढ़िया बनाकर है और अच्छा मिल्किंग है इसके नीचे। तो इस तरह की गाय आप बिहार के अंदर में dairy farming करना चाह रहे हैं तो इस तरह की क्रॉस ब्रीड की गाय लेकर कर सकते हैं आप, जो कि बहुत ही बेहतर रिजल्ट मिलेगा आपको। बाद में आप ब्रीडिंग पे काम कर सकते हैं। नए फार्मर के लिए मैं बात कर रहा हूँ। तो ये गाय दांत में मिल चुकी है और मिल्किंग कैपेसिटी 15 लीटर इसके नीचे बताया गया है। अडर वगैरह की बनावट देख सकते हैं, इस एंगल से आप पूरा देख सकते हैं, इसका जो लेंथ है, हाइट है, गाय का पूरा बॉडी कवर कर रहा हूँ। तो उस एंगल से एक बार और अडर वगैरह की भी बनावट दिखाएंगे। फ्रंट साइड से थनों की बनावट देख सकते हैं आप। दांत में मिली हुई है, मिल्किंग कैपेसिटी 15 लीटर और डिमांड की अगर बात की जाए तो 55,000 इसका प्राइस रखा गया है, 55,000 रुपया। बच्चा इसके नीचे मेल है, तो इस एंगल से एक बार और थनों की बनावट देख सकते हैं आप।
तो चलिए आगे बढ़ते हैं, कुछ और गाय का डिटेल देंगे। गाय काफ़ी अच्छी उपलब्ध हुई है, अच्छा रेट है, प्राइस कम ज़्यादा हो जाता है, ये फिक्स नहीं बता रहा हूँ मैं, आएंगे तो कम ज़्यादा कर दिया जाएगा। वीडियो पूरा देखें। और इस गाय का डिटेल भी देना चाहेंगे, थोड़ा सा वीक लग रही है देखने में, लेकिन क्या है पूरा डिटेल वो आप जानें। दांत में मिल चुकी है ये गाय और ये गाय भी अपने दूसरे ही ब्यात में बताई जा रही है, लेकिन मुझे लगता है कि दूसरी भी हो सकती है, तीसरी का भी चांस हो सकता है। तो आप लोग कमेंट करके ज़रूर बताएं। हमारे चैनल पे काफ़ी अनुभवी लोग हमारे से जुड़े हुए हैं, तो ज़रूर कमेंट करके बताएं कौन से ब्यात की ये गाय होनी चाहिए। मेरे हिसाब से तीसरी लग रही है। दांत में मिली हुई है, 15 लीटर मिल्किंग कैपेसिटी इसके नीचे भी बताया गया है। 47,000 इसका प्राइस रखा गया है। बच्चा इसके नीचे भी मेल है, बछड़ा बच्चे के साथ में ये गाय है। इस गाय का भी डिटेल देता चलूँ आपको। और ये गाय दांत में 6 बताई जा रही है। अडर की बनावट देख सकते हैं जो कि 6 दांत पे है, दूसरे ब्यात में ये गाय बताई गई है। मिल्किंग कैपेसिटी की अगर बात की जाए तो इसके नीचे 12 लीटर दोनों समय का मिल्क कैपेसिटी बताया जा रहा है। डिमांड की अगर बात की जाए तो 48,000 इसका प्राइस रखा गया है और बच्चा इसके नीचे फीमेल है, तो 12 लीटर मिल्क नहीं करेगी, ज़्यादा बताया जा रहा है। मेरे एक्सपीरियंस के अनुसार ये गाय दोनों टाइम में 7.5 से 8 लीटर तक दूध कर सकती है, उससे ज़्यादा ये गाय दूध नहीं करेगी। आप लोग भी कमेंट करके मुझे ज़रूर बताएं। 6 दांत पे है, 12 लीटर मिल्किंग कैपेसिटी, 48,000 रुपया प्राइस। बच्चा फीमेल जो कि यहाँ पर एक्सपायर कर गया है, बच्चा देख सकते हैं। तो 2 बच्चा आज मंडी में देखने को मिला जो एक्सपायर कर गया है, तो काफ़ी दुख होता है और काफ़ी परेशानी भी होता है किसान भाई एवं व्यापारी भाई को। जब गाय का बच्चा एक्सपायर हो जाता है तो मिल्किंग वगैरह में भी काफ़ी दिक्कत होता है। तो चलिए इस गाय का डिटेल देता चलूँ, बने रहें वीडियो में अंत तक और पूरी जानकारी लेकर जाएं इस वीडियो से इस मंडी के बारे में। तो ये दांत में मिली हुई गाय है और कम प्राइस की गाय, जो कि इसका डिटेल देंगे क्या है पूरा डिटेल। दांत में मिल चुकी है। मिल्किंग कैपेसिटी की अगर बात की जाए तो दोनों समय का 10 लीटर इसके नीचे मिल्किंग कैपेसिटी इनके ऑनर द्वारा बताया गया है। डिमांड की अगर बात की जाए तो इस गाय का 36,000 प्राइस रखा गया है। तो मेरे हिसाब से काफ़ी बढ़िया प्राइस है और प्राइस कुछ ना कुछ और कम ज़्यादा हो जाएगा, 2,000 हो 3,000 हो, कम ज़्यादा ज़रूर कर दिया जाएगा, लेकिन प्राइस रिजनेबल रखा है इन्होंने। बच्चा भी फीमेल है इसके नीचे, ये प्लस पॉइंट है। तो गाय देख सकते हैं आप। और इस तरह से मंडी में प्राइस रहता है, कम ज़्यादा करके दे दिया जाता है। जैसा कि आपको आगे एक बिकी हुई गाय का भी डिटेल दिया, तो कोशिश होती है कि आप लोगों को पूरी जानकारी दी जाए, पूरा नॉलेज दिया जाए वीडियो के माध्यम से। मंडियों का जो भी जानकारी होता है, कैसे गाय खरीदा बेचा जाता है, तो चलिए इस गाय का भी डिटेल देता चलूं, उसके बाद फिर वीडियो को भी अंत करेंगे क्योंकि वीडियो भी काफ़ी बड़ा होता जा रहा है। दांत में मिली हुई गाय है ये और 11 लीटर मिल्किंग कैपेसिटी बताया गया है। तो थनों की बनावट को भी दिखाना चाहेंगे और थनों की तरफ चलेंगे। बैक साइड से आपको थनों की बनावट दिखा देता हूं एक बार। डिमांड की अगर बात की जाए तो 45,000 रुपये डिमांड रखा गया है इस गाय का। थनों की बनावट देख सकते हैं। दांत में मिली हुई गाय, 11 लीटर मिल्किंग कैपेसिटी, 45,000 रुपया प्राइस रखा गया है। बच्चा इसके नीचे मेल है। तो गाय का आपने अडर भी देखा, लेंथ भी देख सकते हैं। तो इस टाइप की गाय है। चलिए वीडियो को करेंगे अंत। वीडियो कैसा लगा ये हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं। वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक शेयर ज़रूर कर दें। चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब भी कर लें।